पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, ये तो कई बार आपने सुना होगा। लेकिन जिस तरीके से ये वीडियो वायरल हो रही है, आखिरकार किस तरीके से, सोचिए कि अगर ये पढ़ाई चल रही है तो बिहार के बच्चे ना पढ़ेंगे और ना ही इंडिया बढ़ेगा। इसको लेकर एक वीडियो क्लिप काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। हम चाहते हैं कि आप ये वीडियो सुने। अब आपने ये वीडियो देखा, ये बच्चों का यहाँ पर बिहार में एग्जाम हो रहा है। सोचिए कितनी हैरानी वाली बात है, बच्चे बड़े हो चुके हैं और इनका ये एग्जाम सेंटर है और यहाँ पर इनका ये परीक्षा चल रही है, जहाँ पर बच्चे फोन यूज कर रहे हैं, बाकायदा बच्चे फोन पर बात कर रहे हैं, वहां पर टीचर भी बैठे हैं, लेकिन कुछ खासा फर्क नहीं पड़ रहा है बच्चों पर और ना ही टीचर पर। ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है कि आखिरकार बच्चों की परीक्षा होती क्यों है। बच्चे की एग्जाम इसलिए होती है बच्चे की योग्यता जानने के लिए, लेकिन जिस तरीके से बच्चे की परीक्षा ली जा रही है और बच्चे यहाँ पर परीक्षा दे रहे हैं तो साफ लग रहा है कि यहाँ पर बच्चों को कुछ खास नॉलेज नहीं है, उन्होंने कुछ खास पढ़ाई नहीं की है। और उसके बाद ये बच्चे जाते हैं बाहर, दिल्ली जैसे शहर, मुंबई जैसे शहर में पहुंचते हैं और नौकरी मांगते हैं, और जब इनको नौकरी नहीं मिलती तो ये बेरोजगारी का ड्रामा करते हैं और कहते हैं कि सरकार बेरोजगारी के मुद्दे पर काम नहीं कर रही है। सोचिए, इन बच्चों ने पढ़ाई नहीं की है इसलिए तो सरकार काम नहीं कर रही है। अगर आपके अंदर काबिलियत है तो सरकार क्यों नहीं आपको नौकरी देगी। लेकिन जिस तरीके से अभी बेरोजगारी का मुद्दा बन जाता है, बच्चों के एग्जाम होते हैं तो लगातार इसमें कहीं ना कहीं देखा जाए तो पैसा बर्बाद किया जाता है। आखिरकार ये पैसा भी क्यों बर्बाद कर रहे हैं जब आपको बच्चे को ऐसे ही पास करना है तो आप लगातार ऐसे ही पास कर दीजिए। बच्चे की योग्यता तो सबको दिखाई पड़ रही है कितनी ज्यादा है, फोन पर बात कर रहे हैं, ये है बच्चों की वहां पर काबिलियत, ये है बच्चों की स्किल्स। लेकिन जिस तरीके से अगर देखा जाए पूरा मुद्दा है बच्चों के बिहार में चीटिंग का, यहाँ पर उत्तर प्रदेश को भी घसीटे, तो देखा जाए तो सरकार इसको लेकर चुप रहती है। आखिरकार कब तक? सबको पता है कि एग्जाम टाइम में लगातार चीटिंग होती है, लेकिन उसके बाद भी सरकार इस पर चुप्पी साधी हुई है। लेकिन ऐसा क्यों? अगर सरकार इस कॉलेज को लेकर कड़े एक्शन उठा देना, शायद बच्चों के अंदर में भी मन में एक डर पैदा हो जाएगा चीटिंग करने का। लेकिन हाँ, बच्चों के मन में डर खत्म हो चुका है। ये वही बच्चे हैं जो ट्रेनें जलाते हैं, यही बच्चे हैं। माफ कीजिएगा अगर किसी ने हमारी वीडियो देखी और उनको बुरी लगी हो तो, लेकिन सच्चाई ये है कि बच्चे पढ़ना ही नहीं चाहते हैं। अगर आप सच में पढ़ेंगे ना तो इस देश में बेरोजगारी का मुद्दा खत्म हो जाएगा। तो क्या लगता है इस वीडियो को देखकर, इस पूरी न्यूज को देखकर, तो अपनी राय जरूर साझा करिएगा और भी अपडेट्स के लिए बने रहे outhum news के साथ। धन्यवाद।